अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको appendix के बारे में बताऊंगा। बहुत ज़्यादा मुझे कमेंट में लोगों ने लिखा कि appendix kya hota hai जी, appendix के बारे में बताएं। तो आज मैं आपको सिंपल ज़ुबान में appendix के बारे में बताऊंगा, जिससे आपको पता चल जाएगा कि appendix जो है होता क्या है, इसका इलाज क्या है और क्या सिम्टम होते हैं जब हमें appendix होता है। सबसे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल के बटन को दबाएं ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए चलते हैं टॉपिक की तरफ। Appendix appendix जो होता है वो आपकी जो बड़ी आंत होती है उसके साथ एक छोटा सा हिस्सा होता है, उसके साथ एक छोटा उंगली के जितना हिस्सा होता है, ट्यूब होती है, एक नाली होती है छोटी सी। और जब आपकी आप पखाने का, आपके पेशाब का कोई ज़र्रा, कोई सीड जो है उसके अंदर फंस जाता है उस नाली के अंदर, तो वहाँ पे इन्फेक्शन हो जाती है, वहाँ पे स्वेलिंग हो जाती है, वहाँ पे सूजन हो जाती है, वहाँ पे पीप पड़ जाती है, तो उसको रिमूव करना पड़ता है। इसे कहते हैं appendix. Acute appendicitis में क्या होता है कि जब आपको ये होता है तो इसका दर्द कहाँ पे होता है, तो अगर आपको इसका दर्द होगा तो आपको सामने होगा, ये सामने आपकी जो नाभि है, नाफ जिसे आम ज़ुबान में कहते हैं, यहाँ पे आपको दर्द होगा और फिर ये आहिस्ता आहिस्ता राइट साइड पे आपके शिफ्ट हो जाएगा। राइट साइड पे जो लोअर आपका एब्डोमेन है, नीचे वाला जो पेट है, वहाँ पे आपको महसूस होगा और आप उसको ऐसे दबा के छोड़ेंगे तो आपको एक करंट सा वहाँ पे फील होगा। सिम्टम क्या है, जब आपको ये होगा तो एक तो आपको दर्द होगा, आपके लोअर जो एब्डोमेन है इसके अंदर आपको दर्द होगा। सेकंड क्या होगा, आपको वोमिटिंग हो सकती है, उल्टी आएगी। और थर्ड पे क्या होगा कि आपको खाने का दिल नहीं करेगा, आपका खाने का जो है वो खा नहीं सकेंगे आप, खाना जो है आपका मूड नहीं करेगा खाना खाने को। सो ये सिम्टम हो सकते हैं। जब आपको ये सिम्टम होंगे आप डॉक्टर के पास जाएंगे, डॉक्टर जो है आपको एग्ज़ाम करेगा, आपकी सारी डिटेल लेगा, हिस्ट्री लेगा, क्या हुआ, उल्टी आ रही है नहीं आ रही, सारी कहानी पूछने के बाद कुछ टेस्ट वो लिखता है जिसे कहते हैं सीबीसी। सीबीसी में जो है आपके वाइट ब्लड सेल्स देखे जाते हैं, कहीं उनमें बढ़ तो नहीं गए, इन्फेक्शन तो नहीं हुआ हुआ। साथ में आपका जो है वो ultrasound किया जाता है, उसमें भी देखा जाता है, और यूरिन टेस्ट भी किया जा सकता है। ये कुछ टेस्ट होते हैं जो इसमें किए जाते हैं। खैर ultrasound में पता चल जाता है और इसके साथ जो है बाज़ दफ़ा जो है वो सीटी स्कैन करके भी इसको डायग्नोज किया जाता है। जब ये डायग्नोज हो जाता है तो फिर इसका इलाज कैसे किया जाता है, तो इसके इलाज के लिए कुछ फ्लूइड्स और कुछ एंटीबायोटिक्स पहले जब आप जाते हैं हॉस्पिटल में तो आपको एडमिट करके लिख दी जाती हैं, आपको दी जाती हैं। हो कुछ केसेस में, बहुत कम जो केसेस हैं उनमें ये ठीक हो जाता है, एंटीबायोटिक से ही ये ठीक हो जाता है और पेशेंट को जो है वो डिस्चार्ज कर दिया जाता है, वो घर चला जाता है। बट कुछ केसेस में हो सकता है ऐसा, ज़्यादातर इसको निकाल देना चाहिए, बेहतर होता है, क्योंकि अगर ये फट जाए तो फिर सिचुएशन डिफरेंट होती है। तो इसको निकालने के लिए दो तरीके से इसको निकाला जाता है। एक ओपन जो है वो टेक्निक होती है, ओपन सर्जरी की जाती है, जो कि आप पहले ज़माने में देखते थे, आप सात आठ नौ दस टाँके लगते थे और फिर वो बड़ा एक चीरा लगा के वहाँ से उसको निकाला जाता था।
आजकल जो टेक्निक इस्तेमाल की जाती है वो लेप्रोस्कोपिक किया जाता है सर्जरी, और जिसे की होल सर्जरी भी कहते हैं। कुछ ट्यूब्स जो है वो एक छोटा कट लगा के उसमें से डाली जाती हैं और उसको जो है वो आपकी जो appendix होता है उसको काट दिया जाता है, वहाँ से निकाल दिया जाता है। अगर आपका appendix फट जाता है, ठीक है, तो उसमें क्या होता है कि फिर आपका जो पेट होता है उसमें पूरे में जहर फैल जाता है। फिर आपको छोटे के बजाय एक बड़ा ऑपरेशन करवाना पड़ता है, आपके पैसे ज़्यादा लगेंगे, आपको हॉस्पिटल में टाइम ज़्यादा स्पेंड करना पड़ेगा, आपको जो है वो काफ़ी तकलीफ़ से गुजरना पड़ेगा। सो इसलिए कोशिश किया करें कि जब भी हो, आजकल एक छोटा ऑपरेशन होता है उससे ये ठीक हो जाता है। और जो लेप्रोस्कोपिक की होल जो आजकल सर्जरी की जाती है उसकी अच्छी बात ये होती है कि उसमें हर्निया बनने के चांसेस जो हैं बाद में कम होते हैं। आपका ज़ख़म चढ़ता जो है वो जल्दी चढ़ जाता है, ठीक हो जाता है, ज़ख़म जो है वहाँ से ख़राब नहीं होता, वहाँ से हर्निया नहीं बन जाता। सो हर्निया क्या है इस पर मैं एक अलग से वीडियो बनाऊँगा। तो ये थी डिटेल appendix के ऊपर। होप्स हो कि आज आपको समझ आ गया होगा। अल्लाह हाफिज़।